तो बीजेपी जो कुछ भी कर रही है, बीजेपी तो पूरे उन्माद की सियासत कर रही है, लोगों के रोटी का नवाला तक छीन रही है। लेकिन बीजेपी की और आरएसएस की शरारत और नफरत की सियासत को लगाम लगा है, हम इसको अच्छी नज़र से देखते हैं। इन गठबंधन के लोगों ने हमारा साझा नहीं माना है। तो इस घटक दल में अगर सबसे ज़्यादा वोट शेयर किसी का है तो वो मुस्लिम माइनॉरिटी का है। मुस्लिम माइनॉरिटी के किसी एक आदमी को नायब वज़ीर आला बनाया जाए, डिप्टी चीफ मिनिस्टर बनाया जाए। इससे
चौबीस में माना जा रहा है कि विपक्ष का चेहरा नीतीश कुमार होंगे, इस पर आपकी पार्टी क्या राय रखती है? बिहार प्रदेश की राजनीति करते हैं, लेकिन ये सवाल बार बार होता है कि आप सीमांचल से बाहर कभी नहीं निकल सके।
मैं
बिहार में सियासी परिवर्तन हो चुका है, जो एनडीए के साथ सरकार चल रही थी अब यूपीए के साथ चलेगी। मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री ने शपथ ग्रहण कर लिया है और हमारे साथ ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के प्रदेश अध्यक्ष और इस पार्टी के इकलौते विधायक हैं। सर, ये जो परिवर्तन हुआ, सियासी परिवर्तन, कैसे देख रहे हैं, किस रूप में देख रहे हैं?
मैं कह रहा हूँ, यह परिवर्तन को हम अच्छी नज़रों से देख रहे हैं। गरचे इस परिवर्तन के लाने में हमारे चार चार विधायकों को हमसे तोड़ा गया है, वो एक अलग मसला है। लेकिन बीजेपी की और आरएसएस की शरारत और नफरत की सियासत को लगाम लगा है, हम इसको अच्छी नज़र से देखते हैं। साथ ही चूँकि अभी चीफ मिनिस्टर ने और डिप्टी चीफ मिनिस्टर ने ओथ लिया है और मंत्रालय का एक्सपेंशन होना है, इसलिए AIMIM की तरफ से एक शदीद मुतालबा है, जो मैं समझता हूँ कि मेरा नहीं बल्कि पूरी माइनॉरिटी कम्युनिटी का मुतालबा है, जिसकी मैं वकालत कर रहा हूँ कि आज के बदलते हुए सियासी फ़िज़ा में मुस्लिम माइनॉरिटी के किसी एक आदमी को नायब वज़ीर आला बनाया जाए, डिप्टी चीफ मिनिस्टर बनाया जाए। इससे पहले एनडीए में थे तो दो दो थे उनके, आंध्रा में पाँच पाँच हैं, यूपी और महाराष्ट्र में भी एक से ज़्यादा बने हुए हैं डिप्टी चीफ मिनिस्टर। तो इस घटक दल में अगर सबसे ज़्यादा वोट शेयर किसी का है तो वो मुस्लिम माइनॉरिटी का है, इसलिए मुस्लिम माइनॉरिटी के किसी आदमी को डिप्टी चीफ मिनिस्टर बनाया जाए, ये मुतालबा हम कर रहे हैं। चूँकि बिहार में मुसलमानों के दरमियान में, मुस्लिम माइनॉरिटी के दरमियान में काफ़ी पिछड़ापन है और काफ़ी लोग निसाया अपने आप को महसूस कर रहे हैं, तो मैं समझता हूँ इसके मनोबल में एक इजाफा होगा, इसलिए उनको डिप्टी चीफ मिनिस्टर बनाया जाए।
अल्पसंख्यक के विधायक भी उसमें शामिल है, लेकिन वो लोग इस मांग को क्यों नहीं उठा रहे?
अब वो क्यों नहीं उठा पा रहे हैं, उनकी क्या मजबूरी है? आप तो जानते हैं, एक अदद टिकट के खातिर, मैं कहता हूँ तीन टिकट गले में बांधो, जनता वोट न देगी तो आप विधायक नहीं बन पाओगे। आज जनता वोट देना चाहे तो कोई टिकट नहीं हो तो कोई रोक नहीं पाएगा। तो जनता की वकालत करना और पार्टी का वकील बनना दोनों अलग अलग बात है। मुमकिन है बेचारे लोग पार्टी के वकील होंगे, मैं तो जनता का वकील हूँ।
जब से ये पार्टी गठबंधन बना है तब से बीजेपी हमलावर है, लगातार आरोप लगा रही है, जंगल राज थ्री की बात हो रही है और 10 लाख रोजगार का जो वादा था उस पर मांग हो रहा है। आपकी क्या इस पर प्रतिक्रिया है?
अरे नहीं, बहरहाल वो तो बीजेपी जो कुछ भी कर रही है, बीजेपी तो पूरे उन्माद की सियासत कर रही है, लोगों के रोटी का नवाला तक छीन रही है। हमने कफन पर भी टैक्स इसने लगा दिया है और ये तो ये अपना बकवास कर रही है, चूँकि अंगूर खट्टे हैं अब उनके लिए। लेकिन जहाँ तक मामला दस लाख का है, हम समझते हैं कि ये दस लाख लोगों को रोज़गार देना इलेक्शन कंपेन का जुमलेबाजी नहीं है।
बल्कि चीफ, डिप्टी चीफ मिनिस्टर के ओथ लेने के बाद का बयान है। तो मैं समझता हूँ बहुत ही संजीदा बयान है ये, इसको संजीदगी से देखना चाहिए। बल्कि मैं तो इस बात के लिए गुजारिश करूँगा डिप्टी चीफ मिनिस्टर साहब से कि डिप्टी चीफ मिनिस्टर साहब, हमारे सीमांचल की आबादी एक करोड़ से ज़्यादा है, गोया वन टेंथ आबादी और बिहार हमारा सीमांचल में बसता है, लेकिन कम अज़ कम इस दस लाख में कम अज़ कम डेढ़ दो लाख का हमको हिस्सा दीजिए, क्योंकि सबसे हम बेरोज़गार हैं और हम समझते हैं कि इसने सोच समझ कर वादा किया है, इसलिए यह काम इनको करना चाहिए। अगर ये काम ये नहीं कर पाएंगे तो जनता इनसे सवाल पूछेगी। साथ ही डिप्टी चीफ मिनिस्टर साहब से हम ये भी कहेंगे, जब तो AIMIM ने एक लड़ाई छेड़ी है कि आर्टिकल 371 के जरिए के द्वारा सीमांचल विकास खंड बनाओ, सीमांचल डेवलपमेंट काउंसिल, और इन्होंने बार बार जाकर वहाँ के सभाओं में वादा किया है। तो हम समझते हैं कि तेजस्वी जी इस काम को कराने में भी पहल करेंगे।
मजलिस किसके साथ है, एनडीए के यूपीए के?
देखिए, मैं सवाल ये पैदा होता है कि हमारे साथ इन गठबंधन के लोगों ने हमारा साझा नहीं माना है, लेकिन चूंकि बीजेपी से और आरएसएस की राजनीति से मुझे मुझे नफरत है, मैं उससे दूर रहता हूं, इसलिए मुद्दों के आधार पर बिन मांगे भी मेरा समर्थन इनको प्राप्त है, लेकिन मुद्दों के आधार पर।
अभी आपने सीमांचल की बात की, लेकिन आप बिहार प्रदेश की राजनीति करते हैं, लेकिन ये सवाल बार बार होता है कि आप सीमांचल से बाहर कभी नहीं निकल सके।
मैं जो मुस्लिम माइनॉरिटी के दरमियान में लीडरशिप की बात कर रहा हूं, तो क्या मैं सीमांचल के किसी के बारे में कह रहा हूं?
अभी आप सीमांचल के लिए
मैं पूरे सीमांचल के इसलिए कहा कि मैं नहीं कह रहा हूं, नीति आयोग की रिपोर्ट कह रही है।
पूरे बिहार में लगभग वही स्थिति है अल्पसंख्यक
भाई अबे नहीं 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 नहीं, थोड़ा डिफरेंट है। नीति आयोग की रिपोर्ट ये कह रही है कि पूरे देश में बिहार फिसड्डी है और बिहार के अंदर में सबसे ज़्यादा सीमांचल पिछड़ा है। मैं आंकड़े बताता हूँ आपको। पर कैपिटा इनकम सबसे कम है सीमांचल का, इन्फेंट मोर्टिलिटी रेट सबसे ज़्यादा है सीमांचल का, माइग्रेशन सबसे ज़्यादा है सीमांचल का, चाइल्ड लेबर सबसे ज़्यादा है सीमांचल का, नौकरियों में सबसे कम हिस्सेदारी है सीमांचल की, बाढ़ से सबसे प्रभावित है सीमांचल का। अरे ये पूरा जिस्म है यार मेरा, अगर मेरे अंगूठे में जख्म है तो मैं अंगूठे का नाम ले रहा हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि जिस्म से मेरा ताल्लुक नहीं है। मैं चूँकि वहाँ के लोगों का मुतालबा है, मैं तो पूरे बिहार के माइनॉरिटी के लोग चंपारण में भी हैं, माइनॉरिटी के लोग शाहबाद में भी हैं, माइनॉरिटी के लोग गया में भी हैं, माइनॉरिटी के लोग भागलपुर में भी हैं। तो मैं ये कह रहा हूँ कि माइनॉरिटी के दरमियान में से तो मैं उसकी वकालत कर रहा हूँ। जहाँ तक नौकरी की बात कर रहा हूँ, दस लाख की बात कर रहे हैं, तो मैं तो चाह रहा हूँ कि दस लाख को नौकरी मिले, ये कहाँ की बात नहीं करता हूँ। ऐसी कोई बात नहीं है, यकीनन है माँ सब बच्चों से प्यार करती है, लेकिन जो बच्चा बीमार होता है उसका ख्याल ज़्यादा रखती है।
मजलिस की नाराजगी खत्म हो गई राजद से,
नहीं, नाराजगी का क्या है, वो एक अलग मुद्दा है हमारा, वो एक अलग मुद्दा है, यकीनन यकीनन वो मुद्दा है।
लड़ाई जारी रहेगी।
हमारे बरसों के मेहनतों को तबाह किया गया है, वो एक अलग मुद्दा है। लेकिन चूंकि बीजेपी से हटकर ये लोग अलग बने हैं, तो जाहिर है कि माइनॉरिटी का वोट शेयर है, मेरा टैक्स का पैसा है, तो हम थोड़े अपना मुतालबा करना बंद करेंगे।
माइनॉरिटी को जब वो लोग तोड़ रहे हैं तो फिर आप ये कैसे उम्मीद कर सकते हैं कि वो लोग आपकी बात मान।
मैं तो यही तो बताना चाह रहा हूं कि वो माइनॉरिटी को तोड़ रहे हैं कि माइनॉरिटी के जोड़ रहे हैं। माइनॉरिटी के बारे में अगर अच्छा सोचेंगे तो काम जरूर करेंगे, अगर ये नहीं कर पाते हैं तो समझ लीजिएगा उनका सोच कैसी है।
में आखिरी सवाल, चौबीस में माना जा रहा है कि विपक्ष का चेहरा नीतीश कुमार होंगे, इस पे आपकी पार्टी क्या राय रखती है?
अभी नीतीश कुमार जी ने तो कल हाथ जोड़कर कहा कि मैं उम्मीदवार नहीं हूँ। नीतीश
लेकिन जिस जिस तरह से हाथ जोड़ा, हंसते हुए, मुस्कुराते हुए, कहीं ना कहीं इशारा है,
अब अब उनकी मुस्कुराहट का क्या मानी ये तो आप बताएंगे। बिहार का कोई आदमी अगर प्रधानमंत्री का दावेदार बनता है तो मैं समझता हूँ कि बिहारवासी के लिए बड़ी बात होगी।
सपोर्ट करेगी
अब सवाल ही पैदा, पहले वो कैंडिडेट बने, समर्थन मांगे।
होती है तो मजलिस
मैं कह रहा हूँ कि बिहार का भाई आदमी अगर कोई बने तो अच्छी बात होगी।
ठीक। हमारे साथ ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के प्रदेश अध्यक्ष और इस पार्टी के इकलौते विधायक अख्तरुल ईमान साहब थे। इन्होंने साफ तौर पे कहा कि जो पार्टी बनी है, जो सरकार बनी है महागठबंधन की, ये बढ़िया से सरकार ठीक है, ये काम करे, लेकिन अल्पसंख्यकों का ध्यान रखे और डिप्टी सीएम एक अल्पसंख्यक का होना चाहिए। आपकी क्या मानना है? प्रतिक्रिया कमेंट करके बताइए, फेसबुक शेयर कीजिए।